हलो फ्रेंद्स, आज का हमारा वीडियो एक रिक्वेस्टेड वीडियो है, मेरी कई क्लाइंट्स का मेसेज़िस मेरे पास आया और उन्होंने कहा कि आप प्लीज बताओ कि लो पॉरोसिटी हैर और हाई पॉरोसिटी हैर की केर कैसे करनी है तो मैं प्रिदी पांडया, आज आप सबों के बीच इसी विक्वेस्टेड वीडियो को लेकर आई हूँ, तो ज्यादा वक्त ना परबाद करते होए, हम सीधी अपने पॉरोसिटी है, जो है, वो हैर की जो क्यूटिकल्स है, वो बहुत पोरस नहीं होती है, means अगर आप आप और आप आपके सिफ अपर लेयर में ही रहता है, वो अंदर नहीं जाता है, और जब आप वाश कर रहे हो, तो पूरा आप निकल भी पा रहा है, आप आप बाल ड्राई भी हो जा रहा है, means वो ओली हैर का टेक्शर आप लो पॉरसिटी हैर में कह सकते हो, लेकिन वो ड्राई इसलिए हो जा रहा है क्योंकि और आप वाश कर रहे हो तो सही धंग से ओल जो है वो निकलता भी नहीं है, तो वो ओली खाली दिखता है, इस वजह से ऐसे हैर में डेंडर्फ की समस्या भी बहुत बार हो जाती है, तो लो पॉरसिटी हैर की कैर कैसे करनी है, नमबर वन पॉ जिससे आपके बालों के अंदर वो ओल जो है वो जा सके पेनिट्रेट कर सके और आपके बालों के कैर कर सके तो इसके लिए ग्रेप सीट ओल, जोजोबा ओल, आरगन ओल and you can also use coconut oil, almond oil, glycerin बहुत अच्छा है, इन सब को आप अच्छे से बालों में लगाईए, जो भी आपक कीजिए, को आप अच्छे से लगाईए और बालों में स्टीम जरूर दीजिए, तब वो क्या होगा कि गरम से आपके बालों के अंदर वो पेनेट्रेट होगा और आपके स्कैल्प की केर कर पाएगा, तो अगर आप यह सोसते हो कि आपके हैर और आपको ओली है और आपको मित है, और अच्छे से कीजिए, स्टीम जरूर दीजिए, और नेक्स पॉइंट यह है कि कभी भी आप कोई भी वो तूल्स जो होते है ना जो भी वो यूज मत कीजिए, स्टाइलिंग टूल्स, उससे आपके बाल पूरी तरह से डामेज हो जाते हैं, तो यह हीटिंग अप कि आपको हैर वाश के बाद, लीविन कंडिशनर कभी ने यूज करना, आप सिर्फ दूद दई, अलोवेरा जेल, फ्रेश अलोवेरा जेल, वो आप ऐलिंग के बाद लगा कर आप शायपू कर लो, आपको बाद में ना कंडिशनर के आवशक्ता पड़ेगी, और लीविन कं करना है, वो ओली हो जाएगे थोड़ी देर के बाद, इसलिए लीविन कंडिशनर को बिगनो करना है, ठीक है, और फोर्थ पॉइंट है कि आप सब चाहते हो कि मुझे ये बताओ कि लोग पुरूस्टी हैर में बैक कौन सा लगाओं, तो बैक के लिए हीना बहुत ही अच्छा है, शिककाई, हिबिस्कुस, ये जो पैक्स है, ये आपके बालों के लिए बहुत अच्छे हैं, आपको प्रोटीन मास्क यूज नहीं करना है, उससे आपके बाल जायना, वो और डैमेज हो जाएगे, आपको एग मास्क, राइस मास्क, आपको बनाना मास्क, ये स सब का इस्तेवाल कीजिए, तुलसी, नीव, ये सब आपके बालों की केर करेगा, तो इन सब पैक्स को आप यूज कीजिए, और ने लो पोरोसिटी हैर की केर, अच्छे से कीजिए, और सारे प्रॉब्लम से दूर हो जाएगे, अब मैं आपको बताती हूँ कि हाई पोरोसि और सबटी हैर वाले जो होते हैं उनके पाल, चूर्वल उनके बाल की बहुत अटा राया टामज दिखेंगे, आपको मोस्ली वो बिखेंगे, कर्ली हैर वाले, तो उसमें क्या होता है, कि आप जो भी और लगाओं तो बहुत एजली एबसॉब हो जाता है, लेकिन क्यूंकि मैं ‎क जल्द हो परप नितने हैं को अधिल पर कम एक दो इसे हैं . पर यह कोई भी कि तो आप ठीचा में वहीग रोगिया है । मैं झाट करें रहते हैं वहाँ तो इस तरह के इस अपकों करें है इसमें सबस्कारी मंतरने हैं कि आप कोई भी heavy greasy oil यूज कर सकते हो और अच्छे से अपने hair की massage कर सकते हो उसके लिए सरसो का तेल, mustard oil बहुत अच्छा है, castor oil बहुत अच्छा है, olive oil, coconut oil इन सब का आप maximum use करो आप बालों में घी लगाओ, घर के जो घी बनते हैं देशी घी घर में जो भी बनाते हैं वह घी यूज करो वह आपके बाल के लिए बहुत ही अच्छा रहेगा तो इन सब को यूज किजिए आप और आप देखेंगे कि आपके बाल जोए बहुत अच्छ करते रहना है उसके बाद next है कि heating tools जो होते हैं जो heating appliances होते हैं जिनसे हम बालों की straightening करते हैं आइरेनिंग करते हैं तरह तरह की appliances जो हम यूज करते हैं curler है, pomming हैं यह सब कभी भी high-permosetory वाले hair वाले कभी भी ये appliances यूज मन कीचिए एक बार हो सकता है कि अगर आप वो treatment करा और आप देखोगे कि आपके बाल बहुत फ्लोई हो गए और आप बहुत कोई शोचा होगे, for the time being for 4-5 months, 6 months आपको वो अच्छा लगेगा लेकिन फिर आपके बाल बहुत बुरी तरह से damage हो जाएंगे और आप सोचोगे कि वापस वही treatment या तो कर लो या फिर पूरे hair को कट कर वालो, इसलिए बहुत जरूरी है hair की सही धंग से care करना, तो आप heating tools यूज नहीं किजिएगा, कभी भी आपको गरम पानी यूज नहीं करना अपने बालों में, आपके लिए leave-in conditioner बहुत ही अच्छा है, शैंपू आप हमेशा chemical shampoo यूज मत किजिए, क्यूंकि उसे बालों पी-एच गड़ड़ा जाता है, और फिर आपके hair जो है नहीं डामेज होने लगते है, इसलिए कोशिश किजिए, कि नैच्रल शैंपू यूज करें, जो परेबन फ्री हो, सर्फिट फ्री हो, ऐसे shampoo को आपको यूज करना है, तो इन शैंपू को यूज किजिए, और गरम प पॉटल दाल लूटल अवहां डाल लूटल आप जा अबाद में अपके ढ़न, अपकेट बाल में अलोवेरा जलं यूज करियों को यूज करों अचे शेक करों पुड़ाज रूड़ा जाएगा, उसके बाद भीशेक करों पुरा फुली शेक करों अच्छे से मिक्स हो अगर आप कर रहे हो तो नीचे से सुझाना शिरू करो धीले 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 खीच खीच के जोर जोर से अगर आप बालो को बाऊंगे तो आपको इस प्रिटेंस का प्रॉब्लम हो जाएगा इसलिए आप लीविन कंडिशनर घर का बना इसी तरह से यूज कीजिए इसके अलावा शैंपू के पाद आप एपल साइडर विनेगर यूज कीजिए वह आपके बालों के लिए बहुत अच्छा कंडिशनर है मीन्स एक मग पानी में आप आधा कटोरी अगर अपल साइडर विनेगर डाल दोगे और से मिक्स कर दोगे और वह अच्छे से आप लास्ट प्रेंज कर लो तो वह बहुत अच्छा है आपके बालों के लिए इसके अलावा पैक में आपको क्या यूज करना है आपके लिए मास्क राइस के में आप एक आध कSofty तो चमच राइस यूज के जैसे दो चमच राइस और एक ज्वाज जसे डाल उसे बॉइल बॉइल करकर और और फिर आपते beim ब食べ hat ईसका करो कि वह स्टार्च जो एक मिक्स हो जाएं जब वह सेमी लेक्विड सा कंसेस्टेंश उछा पन गरिद आपके बहुत अच्छा है इसके अलावा बनाना कर्ड और हुई रवह मिक्स करके आप पैक लगाओ वह आपके लिए बहुत अच्छा है और अग्मास्क अगर ऐसे जो युग आपके बालों के लिए बहुत ही अच्छा है और अगर आपको hair dyeing करना है तो आप dyeing कभी भी chemical dyeing ना यूज़ करें जब आपको color करना हो तो आप हीना लगाएं और हीना के बाद दो दिन बाद जब oiling करें तो अच्छे से mustard oil की से मसाज करके steam दे बालों को तो जो भी roughness अगर बालों में आएगा तो वो अच्छा हो जाएगा तो बालों को steam जरूर दे इस तरह से अगर आप अपने बालों की care करेंगे low porosity वाले और high porosity वाले तो आप देखेंगे कि सही ढंग से जानकारी होने के बाद बालों की care करने से अपके बाल कितने भुपसूरत हो जाएगे तो मुझे उमीद है कि हमारा ये वीडियो आज आपके लिए काफी helpful रहा होगा और इससे related कोई भी queries हो तो आप मुझे contact कर सकते हैं मेरा number है WhatsApp number है 620-6308-7208 मुझे आप WhatsApp करें और अपनी queries को आप clear कर सकते हैं आप comment box में जाकर comment भी कर सकते हैं और next video आपको क्या देखना है ये आप मुझे जरूर बताएं Thanks for watching my video, bye bye